हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूं मेघा बलानी और आपका आज की क्लास में बहुत बहुत welcome है। और आज हम करने वाले हैं UP board का चैप्टर नंबर नौ, पार्ट नंबर नौ, जिनकी कवित्री हैं कौन है? सुभद्राकुमारी चौहान। और उन्होंने किसके बारे में बात की है? उन्होंने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जो हैं उनकी समाधि के बारे में बात की है। उनकी वीरता तो हम सभी को पता है और अभी हम क्लास के बीच में उसको डिस्कस भी करेंगे, लेकिन उनकी समाधि जो है उनके बारे में उन्होंने कुछ बातें बताई हैं, कुछ उनकी वीरता को बताते हुए उनकी समाधि के लिए अपने जो जो उनका सम्मान है उनके लिए वो दिखाया है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, बाकी चीज़ें आगे आगे करते जाएंगे। UP board का ये चैप्टर है, चैप्टर नंबर नाइन, और बस एक दो चैप्टर और बचे हैं, उसके बाद हमारा UP board का हिंदी कंप्लीट, उसके बाद हम इंग्लिश स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, तो सुभद्राकुमारी चौहान कवित्री परिचय सबसे पहले हम देखते हैं। स्वतंत्रता संग्राम की सक्रिय सेनानी, राष्ट्रीय चेतना की अमर गायिका और वीर रस की एकमात्र हिंदी कवित्री। वीर रस यानी कि जिसमें योद्धा वोद्धा टाइप का जो होता है, वैसे रस की जो है कवित्री कौन है, वो है हमारी सुभद्राकुमारी चौहान। ठीक है, तो वीर रस ये वाली लाइन आप लिख सकते हो अपने जीवन परिचय में, इनके जीवन परिचय में अगर आ जाता है लिखने को तो। जन्म कब हुआ था? 1904 ईस्वी में इलाहाबाद के एक संपन्न परिवार में हुआ था। वे प्रयाग के क्रॉस्थवेट गर्ल्स कॉलेज की छात्रा थी। 15 वर्ष की अवस्था में इनका विवाह हो गया था, जो खंडवा मध्य प्रदेश है, वहां के ठाकुर लक्ष्मण सिंह चौहान के साथ इनका विवाह हुआ था। तो ये था इनके बारे में जीवन परिचय, जिसमें आप इनके वीर रस के बारे में लाइन जरूर लिख सकते हो कि वीर रस की ये बहुत एकमात्र ऐसी कवित्री थी जिन्होंने वीरता के बारे में लिखा था। और अगर आप देखेंगे तो इनकी और भी जितनी भी देखेंगे अगर आप इनकी कृतियाँ, वो आपको इसी से रिलेटेड मिलेंगी, जिसमें इन्होंने वीरों के बारे में, देश के जो लोग हैं जिन्होंने देश के लिए कुछ किया है उनके बारे में आपको पढ़ने को मिलेगा। विवाह के बाद सुभद्रा जी के जीवन में नवीन मोड़ आया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी से प्रभावित होकर वे पढ़ाई लिखाई छोड़कर देश सेवा के लिए तत्पर हो गई। तो इनका इनकी शादी हुई, शादी के बाद फिर इनको महात्मा गांधी से कुछ प्रेरणा मिली और उसके बाद इन्होंने देशभक्ति में और देश के सेवा में वहीं पर ही अपना कार्य करना शुरू किया। इनकी जो जितनी भी कृतियां हैं ना, उनमें सबसे ज़्यादा जो प्रसिद्ध हुई थी वो झांसी की रानी जो है उन्हीं पर लिखी हुई। आपको अगर आप कभी झांसी की रानी के बारे में पढ़ोगे तो वो कुछ चार पांच लाइनें हैं, वो आपको इस चैप्टर में भी देखने को मिलेगी। तो ये झांसी की रानी के ऊपर इन्होंने बहुत लिखा था और यही इस, इसी वाली चीज़ से ये बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी।
तथा राष्ट्रीय कार्यों में सक्रिय भाग लेती रही। देश की स्वतंत्रता के लिए इन्होंने कई बार जेल की यात्रा की। देखो, इन्होंने कवित्री होते हुए भी देश के लिए करती थी, तो इन्होंने जेल की यात्राएं भी की, यानी ये जेल भी गई थी। सुभद्रा जी की झांसी की रानी, यहीं पर ही आ गया, झांसी की रानी और वीरों का कैसा हो वसंत, ये शीर्षक जो कविताएं हैं आज तक लाखों युवकों के हृदय में वीरता की ज्वाला धधकाती रही हैं। आज भी जो है काफ़ी जो वीर हैं वो इसी आ, मतलब इन बातों को पढ़ के, इन कविताओं को देख के अपने अंदर जोश डाल देते हैं और वो क्या करते हैं, अपने अंदर जो देशभक्ति का जो प्रेम है वो दिखाते हैं। तो इनकी कविताएं जो वीरों का कैसा हो वसंत और झांसी की रानी, यहीं से इनकी वीरता के बारे में पता चल रहा है कि हाँ ये वीरों के बारे में, वीर रस के बारे में सबसे ज़्यादा लिखती थी। आगे बढ़ते हैं। साहित्यिक तथा राजनीतिक कार्यों में सुभद्रा जी को माखनलाल चतुर्वेदी से विशेष प्रोत्साहन मिला था। कुछ टाइम अभी हम एक दो चैप्टर पहले ही हमने माखनलाल चतुर्वेदी के बारे में पढ़ा था। तो साहित्यिक और राजनीतिक कार्यों में वहीं से ही इनको थोड़ा सा विशेष योगदान मिला था उनकी तरफ से, तो वो, वो भी करने लग गई थी। इस प्रोत्साहन के परिणाम स्वरूप इनकी देशभक्ति का रंग और भी गहरा और व्यापक हो गया, मतलब और भी ज्यादा ये देशभक्ति में डूब गई और भी बड़े लेवल पर ये काफी चीजें करने लगी। सन 1948 ईस्वी में एक मोटर दुर्घटना में स्वतंत्रता की इस पुजारिन की असामयिक मृत्यु हो गई। इनकी एक्सीडेंट हो गया था इनका, इनकी गाड़ी का, और इनकी डेथ हो गई। तो वो कब हुई थी? सन 1948 ईस्वी में। ठीक है, ये था इनका जीवन परिचय। अब इनकी कृति देख लेते हैं। तो इनकी मुख्य रचनाएं क्या हैं? मुकुल और त्रिधारा काव्य संग्रह, ये इनकी रचनाएं हैं। सीधे साधे चित्र, बिखरे मोती मोस्ट इंपॉर्टेंट, मुकुल, त्रिधारा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उन्मादिनी कहानी संग्रह है इनका, मुकुल काव्य संग्रह है इनका। तो ये कुछ जो कृतियां हैं इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि इनके द्वारा लिखी गई थी। स्टार्ट करते हैं इनकी शैली के साथ। इनकी शैली क्या थी भाई, इनकी किस टाइप की चीजें लिखती थी, किस तरह का इनका लिखने का टाइप होता था, उसके बारे में देखते हैं। सुभद्रा जी की शैली जो है बहुत ही सरल और सुबोध थी, मतलब आराम से समझ में आ जाती थी, बहुत सरल थी। तो अभी आप देखेंगे आपको खुद को लगेगा कि पढ़कर खुद से ही समझ में आ रहा है। इनकी रचना शैली में जो ये रचना करती थी उनकी शैली में जो था क्या क्या था, ओज, प्रसाद और माधुर्य भाव से युक्त गुणों का समन्वित रूप देखने को मिलता था। ओज, ओज मीन्स क्या होता है कि जिसमें आपको उत्साह दिखेगा, यानी वीर रस वाले टाइप जो होती है वो चीज दिखेगी, तो ओज होता था। प्रसाद क्या होता है? प्रसाद मतलब कि कोई चीज आपने पढ़ी, उससे आपके अंदर एक चित्र बना कि हाँ उसने इस तरह से किया, मतलब एक पिक्चर टाइप का आपके अंदर बना, किसी बात को पढ़ के आपके अंदर वैसी ही भावनाएं बन गई, वो होता है हमारा प्रसाद। माधुर्य, जिसको पढ़कर आपके अंदर माधुर्य मतलब मधुर हो जाओ, आप बिल्कुल काम हो जाओ, आ, किसी चीज को पढ़ के आपको सूदिंग सा लगे, वो होता है माधुर्य। तो ऑब्वियसली अगर हम झांसी की रानी की बात करेंगे तो यहाँ पे कैसा मिलेगा हमको गुण? ओज मिलेगा, क्योंकि इसमें वीर वाला, उत्साह वाला, उमंग वाली चीज दिख रही है, तो ओज होगा। इस तरह से इनके गुणों, ये ऐसे गुणों को डाल करके अपनी कृतियां लिखती थी। राष्ट्रीयता पर आधारित इनकी कविताओं में सजीव और ओजपूर्ण शैली का प्रयोग हुआ है। ठीक है, कि अगर आप इनकी राष्ट्रीयता के आधार पर, यानी राष्ट्र के आधार पर अगर आप इनकी कोई भी कृति देखोगे तो आपको कैसा मिलेगा? सजीव मिलेगा, यानी इस तरह से मिलेगा, जो भी इसकी कविता होंगी ऐसा लगेगा कि बिल्कुल जीते जागते इन चीजों के बारे में वो बात कर रही हैं। और साथ ही साथ ओजपूर्ण होगा, यानी कि उसमें वीरता होगी, उत्साह होगा, किसी चीज को लेकर उमंग होगी, इनकी कविताओं को पढ़कर आपके अंदर जोश आ जाएगा, ऐसी शैली ये लिखती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहीं से है आपका ये जो कविता है वो शुरू हो जाती है झांसी की रानी की समाधि पर। चैप्टर को शुरू करने से पहले, इनके बारे में पढ़ने से पहले, सबसे पहले हम इनके जो लक्ष्मीबाई जो है उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि क्या थी लक्ष्मीबाई। तो देखो, लक्ष्मीबाई जो थी एक वाराणसी के मराठा परिवार से बिलोंग करती थी और इनका जो बचपन का नाम था वो था मणिकर्णिका। अगर आपको याद हो या आपने कभी देखी हो तो अभी कुछ, मतलब कुछ टाइम नहीं, बहुत टाइम पहले मूवी आई थी जिसमें कंगना रनौत ने इस मूवी, इस नाम की मूवी पे अभिनय किया था। उन्होंने मणिकर्णिका नाम की एक मूवी की थी, तो वहाँ पर इनकी ही स्टोरी बताई गई है। तो ये शुरू से ही जो थी है ना, पेशवा की यहाँ पर रहती थी, तो वहाँ पर इन्होंने तलवारबाजी ये सारी चीज़ें सीखी थी और ये इस तरह की इनकी वीरता जो थी दिखाई देती थी। अब से पहले हम बहुत बार हम क्या सुनते थे, देशभक्तों के बारे में सुनते थे, तो हम सिर्फ और सिर्फ मेल जितने भी होते थे उनके बारे में सुनते थे। लेकिन अगर कभी हमको किसी फ्रीडम फाइटर में अगर हमको बच्चों को भी कुछ, कुछ बना के जाना पड़ता है तो हम क्या करते हैं, गर्ल्स को मोस्टली हम क्या बना देते हैं, लक्ष्मीबाई बना देते हैं कि हाँ ये रानी लक्ष्मीबाई जो है इनका ड्रेस जो है वो फैंसी ड्रेस पहन के, क्योंकि हमको उनका नाम पता है कि उन्होंने, तो उन्होंने ऐसा क्या किया था, तो उन्होंने अपनी जो झांसी है उसके लिए उन्होंने फाइट की थी। और जब उन्होंने फाइट की थी और फाइट करते करते वो अंग्रेजों के साथ युद्ध करते करते वो जब उनकी डेथ हो जाती है, जब उनकी मृत्यु हो जाती है, तो जहाँ पर, जहाँ वो रहती थी झांसी, वहाँ से थोड़ा दूर ग्वालियर नाम का एक शहर था, वहाँ पर एक फूल बाग करके एक जगह थी, वहाँ इनकी समाधि जो है वो है कि भाई अगर आपको कभी मौका मिले जाने का ग्वालियर से, ग्वालियर में अगर आप कभी जाते हो तो वहाँ पर आप ये समाधि देख सकते हो। मैंने भी कभी नहीं देखी, जब मैं भी कभी जाऊँगी तो ज़रूर देखने जाऊँगी। तो वहाँ पर जो है इनकी समाधि है फूल बाग, जो कि ग्वालियर में है। वहीं पर इनकी जब ये युद्ध कर रही थी तो इनके जो अवशेष थे जहाँ पर ये जब इनकी मृत्यु हो गई थी उसी जगह पर इनकी समाधि बना दी। और अब अगर आप कभी जाओगे वहाँ पे तो अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो आपको इसके बारे में पढ़ने को मिलेगा इसमें आ, कम से कम आठ मीटर आई थिंक आठ मीटर लंबी इनकी मूर्ति है और पत्थरों से चौकोर पत्थरों से बनाई हुई है और चारों तरफ जो है फूल वूल लगे हुए हैं, अच्छा सा बढ़िया सा लग रहा है। आ, हमारा राष्ट्रीय ध्वज जो है वो भी वहाँ पर लगा हुआ है। तो वो समाधि जो है उस समाधि के बारे में जो है कवित्री यहाँ पर बता रही हैं कि वो समाधि हमें कैसे याद दिलाती है, रानी लक्ष्मीबाई की क्या क्या यादें दिलाती हैं, वो सारी चीज़ें हम समझ रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें थी जो हमको पता होनी चाहिए कि भाई हम समाधि के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें एटलीस्ट पता होना चाहिए कि समाधि एक्चुअल में है कहाँ पर, कौन सी जगह पर है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। इस समाधि में छिपी हुई है एक राख की ढेरी, जलकर जिसने स्वतंत्रता की दिव्य आरती फेरी। यह समाधि, यह लघु समाधि है झांसी की रानी की, अंतिम लीला स्थली यही है लक्ष्मी मर्दानी की। जो मैंने आपको चीजें बताई हैं वो सारी चीजें आप इसमें अपनी व्याख्या के तौर पर लिख सकते हो। ये कुछ वर्ड्स जो हैं ग्वालियर के फूल बाग में, ये आप अपने आप से ऐड कर सकते हो, ये आपको किसी पुस्तक में नहीं मिलेगा, लेकिन आप इसको अपनी व्याख्या में लिख सकते हो ताकि पढ़ने वाले को पता चलेगा अच्छा ये समाधि जो है वो यहाँ पर है। ब्रैकेट में डाल के आप लिख सकते हो कि ये समाधि जो है कहाँ पर है। तो क्या कह रहे हैं कि इस समाधि पर, जहां पर जो रानी लक्ष्मीबाई की जो समाधि है, उस समाधि पर क्या है, एक राख की डेरी। राख की डेरी यानी कि जब रा, रानी लक्ष्मीबाई का जो निधन हो जाता है तो उनकी जो अस्थियां हैं, मतलब जो उनके जो पार्ट्स थे वो वहां पर लगाए गए थे और उनके ऊपर उसकी समाधि बनाई गई थी, तो उसके नीचे वही है। तो क्या कह रहे हैं कि इस समाधि में क्या है, एक राख की डेरी जो है वो आपको दिखेगी। जलकर जिसने स्वतंत्र, जिसने क्या किया था, जिसने खुद ने जल करके और अपने अपनी जो देश है उसको स्वतंत्र कराया था, अपनी झांसी को जो है उसने स्वतंत्र कराया था, तो अपने आप को उसने जला करके इसे स्वतंत्रता दिलाई। दिव्य आरती फेरी, और इस तरह से उन्होंने क्या किया, अपने प्राणों का बलिदान देकर अपनी झांसी के लिए, अपने जगह के लिए उन्होंने एक आरती की तरह कार्य किया कि उन्होंने अपना सब कुछ दाव पे लगा दिया, लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी। यह समाधि, यह लघु समाधि है झांसी की रानी की। ये जो समाधि है, ये समाधि बिल्कुल देखने में छोटी है, लेकिन ये समाधि जो है हमारी वीर जो है, जो वीरांगना है उनकी है, और ये किसकी है, झांसी की रानी की है। अंतिम लीला स्थली यही है, और ये इनकी अंतिम लीला स्थली है। वरना मतलब वो रहती झांसी में थी, लेकिन जब वो <clears throat> अंतिम घड़ी जो थी उनकी, वो झांसी से थोड़ा सा दूर ग्वालियर जगह जो है वहां पर उन्होंने अपनी अंतिम सांसें ली थी और वहीं युद्ध करते करते उनकी मृत्यु हो गई थी। तो यही अंतिम लीला स्थली यही है लक्ष्मी मर्दानी की। जो लक्ष्मी थी जो क्या थी, मर्दानी थी। जैसे मर्द जो लोग होते हैं जैसे पुरुष लोग होते हैं उनकी मर्दांगिनी दिखाई जाती है कि वो किस तरह से लड़ते थे, वीर पुरुष थे। ऐसे ही ये भी क्या थी, पुरुषों के समान, वीर पुरुषों के समान लड़ते लड़ते हंसते हंसते अपने प्राणों को इन्होंने न्यौछावर कर दिया। तो ये कैसी थी, एक मर्दानी थी, यानी बिना डरे वीर पुरुषों की तरह युद्ध करने वाली थी। क्लियर? अब आपको इसका प्रसंग और व्याख्या भी लिखनी है, साथ ही साथ संदर्भ भी समझना है। तो सबसे पहले संदर्भ क्या लिखेंगे, सब में सेम लिखना है। प्रसंग आप टाइम टू टाइम चेंज कर सकते हो जैसी जैसी आपकी लाइंस आती है। मैंने प्रसंग सब में एक जैसा लिया है, लेकिन आपको साथ साथ बताती भी जाऊंगी कि इसमें आप क्या क्या चीजें और ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो संदर्भ में सबसे पहले क्या लिखोगे, प्रस्तुत काव्यांश हिंदी की सुविख्यात कवित्री, कवित्री लिखना, कवि नहीं लिखना, कवित्री है ना, कवित्री सुभद्राकुमारी चौहान द्वारा रचित त्रिधारा, कहाँ से लिया गया है ये त्रिधारा कविता जो है, नामक ग्रंथ जो है वहां से लिया गया है। हमारी पाठ्य पुस्तक के काव्य खंड में संकलित झाँसी की रानी की समाधि पर शीर्षक कविता से अवतरित है। ठीक है, सिंपल। प्रसंग में क्या लिखेंगे, इस कविता में कवित्री ने रानी लक्ष्मीबाई के बलिदान की गौरव गाथा को प्रस्तुत किया है। ठीक है, इसके साथ साथ आप इसमें और की और चीज क्या क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो इस कविता में कवित्री ने रानी लक्ष्मीबाई की समाधि लिख सकते हो ना, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि, समाधि की गौरवता को बताया है। ठीक है, मतलब बहुत सारी चीजें जो हैं आप इसमें ऐड कर सकते हो। साथ ही साथ में ये भी लिख सकते हो इस समाधि से हमें जो है रानी लक्ष्मीबाई की वीरांगना का वीरांगना का चित्रण जो है वो प्रस्तुत होता है। तो इस तरह से आप दो तीन वर्ड्स ऐसे ऐसे अलग अलग डाल के अपने प्रसंग में, ये दो लाइनें हैं, आप इसके दो के चार भी बना सकते हो। ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट देखते हैं इसकी व्याख्या। इसकी व्याख्या में कैसे लिखोगे, इस समाधि में उस वीरांगना की राख रखी हुई है जिसने स्वयं जल करके स्वतंत्रता की अलौकिक आरती उतारी थी। ये छोटी सी समाधि झाँसी की रानी लक्ष्मीबाई की है, जिन्होंने पुरुषों के समान साहस दिखाया। यह समाधि रानी की अंतिम कर्म स्थली है, यहीं पर ही उन्होंने अपना कर्म किया। उनका कर्म क्या था, वो एक वीरांगना थी और लड़ते लड़ते उन्होंने अपने जो झांसी है उसको स्वतंत्र करने के लिए अंतिम सांसों तक वो लड़ाई की थी। तो वो उनकी क्या है, एक कर्मस्थली है, उन्होंने वहीं पर ही अपना कर्म किया। यह वह स्थान है जहां पर टूटी हुई माला के फूलों की भांति झांसी की रानी जो थी वो बलि हो गई। यहीं पर उनकी अस्थियां जो थी वो एकत्र हुई थी और यह उनके लिए क्या है, एक स्मृति भवन के समान है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं।
इसके साथ है काव्य सौंदर्य। क्या क्या लिखोगे काव्य सौंदर्य में? इस कविता में ओज की कवित्री चौहान, यानी कवित्री के साथ आप सुभद्राकुमारी चौहान लिख सकते हो, ने लक्ष्मीबाई की वीरता और बलिदान की गाथा का ओजपूर्ण वर्णन किया है। बहुत अच्छी चीज है, बहुत अच्छा वर्ड है, ओजपूर्ण वर्णन किया है, ये लिख सकते हो। कवि ने इसके माध्यम से तत्कालीन समाज में स्वतंत्रता के लिए जागृति उत्पन्न करने का प्रयास किया है। तो ये उन्होंने अपनी स्वतंत्रता यानी देश में किस तरह से क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, तो आप अगर इनकी कविताएं पढ़ेंगे तो आपको खुद से ही ऐसा जोश आ जाएगा कि नहीं, हम भी कुछ कर सकते हैं। भाषा कैसी है? बिल्कुल सरल खड़ी बोली है, कोई ऐसे ब्रज भाषा जैसे शब्द नहीं दिख रहे हैं, हमको सिंपल सिंपल पढ़ के समझ में आ रहा है कि इसमें क्या कहना चाहता है, तो बिल्कुल खड़ी बोली है। रस कैसा है भाई? वीर है, वीर तो है ही क्योंकि वीरता वाली बात कर रहे हैं, देशभक्ति से रिलेटेड है, तो रस कैसा है? वीर है। गुण कैसा है? प्रसाद और ओज है। मैंने पहले ही बताया ओज तो है ही है, क्यों? क्योंकि उसको पढ़ के हमारे अंदर क्या आ रहा है, हमारे अंदर, अ, वीरता वाली चीज आ रही है, उत्साह आ रहा है, उमंग आ रहा है कि नहीं हम भी कुछ कर सकते हैं। साथ ही साथ प्रसाद भी है। प्रसाद क्यों है? क्योंकि इसको पढ़ के हमारे अंदर एक चित्र बन रहा है कि हाँ रानी लक्ष्मीबाई वो ऐसी दिखती होंगी, उनके हाथ में तलवार होगी, तो हमारे अंदर एक क्या बन रहा है, चित्र बन रहा है, तो प्रसाद भी है। अलंकार क्या क्या है? उपमा है, रूपक है, दृष्टांत, आप दृष्टांत को इग्नोर कर सकते हो, अनुप्रास। अनुप्रास क्यों होगा? एक वर्ण की आवृत्ति हो रही होगी। उपमा, किसी की उपमा दी जा रही है। रूपक यानी जिसमें एक के साथ दूसरे का रूप करके उसके भेद को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह से आप अलंकार लिख सक-, लिख दोगे। नेक्स्ट आता है इसके बाद आगे कि और क्या-क्या होता है। यहीं कहीं पर बिखर गई वह भग्न विजय मालासी, उसके फूल यहाँ संचित हैं, है यह स्मृति शालासी। सहे वार पर वार अंत तक लड़ी वीर बालासी, आहुति सी गिर गई, गिर चढ़ी चिता पर चमक उठी ज्वालासी। बढ़ जाता है मान वीर का रण में बलि होने से, मूल्यवती होती सोने की भस्म यथा सोने से। क्या कह रहे हैं अब यहाँ पे जो कवित्री है वो बता रही हैं कि यहीं पर वो क्या हो गई थी, बिखर गई थी। जब उस जगह पर जहां पर वो युद्ध हुआ था, जो ग्वालियर है वहां पर फूल बाग जो जगह थी, वहां पर युद्ध करते करते वो बिल्कुल कैसे हो गई थी, बिखर गई थी। भग्न विजय माला सी, भग्न विजय मीन्स कि जैसे एक विजय माला होती है, जैसे एक माला के मोती होते हैं, जब वो टूट जाते हैं तो टूट के बिखर जाते हैं, वैसे ही जब उनकी, उनकी मृत्यु हुई थी तब उनके भी जो अवशेष हैं वो सारे के सारे ऐसे बिखर चुके थे।
उसके फूल यहाँ संचित हैं। फूल मीन्स क्या है यहाँ पर? फूल मीन्स यहाँ पर जो उनकी राख है उसके बारे में बात कर रहे हैं कि जब वो उनके जो फूल हैं, यानी कि जो उनकी अंतिम जो राख है वो क्या है, वो यहाँ पर संचित है, यानी कि यहाँ पर इकट्ठा है, यहाँ पर रखी हुई है और उसी जगह पर वो समाधि बनाई गई है जो मैं आपको बता रही हूँ कि आठ मीटर लंबी जो है उनकी मूर्ति उसी जगह पर बनाई गई है। तो उसके बारे में बता रहे हैं। यह स्मृति शाला सी, और ये क्या है, एक स्मृति, यानी हमारे लिए एक याद जैसा है कि जब भी कभी हम उस जगह पर जाएंगे तो हमको उनके बलिदान के बारे में याद आ जाएगा। इस तरह से यहाँ पर दिया गया है। तो कभी चांस मिले तो ज़रूर जाना, मैं भी जाऊंगी अगर मैं कभी ग्वालियर साइड गई तो। सहे वार पर वार अंत तक लड़ी वीर बालासी। उसने वार पे वार सहे थे जब वो युद्ध कर रही थी तो उनके ऊपर बहुत सारे वार किए गए थे और वो अंत तक जब तक उनकी सांसें थी तब तक वो लड़ती रही और इस तरह से लड़ी जैसे एक क्या थी, वीर बाला थी, एक वीर कन्या की तरह उन्होंने लड़ाई करी। आहुति सी गिर चढ़ी चिता पर चमक उठी ज्वाला सी, और वो एक आहुति की तरह, जैसे हम एक यज्ञ में आहुति देते हैं उसी तरह से वो भी जो है अपनी स्वतंत्रता के लिए, अपने देश के लिए एक क्या बन गई थी, एक आहुति के समान अपने आप को उन्होंने न्यौछावर कर दिया था। और किस तरह से दिख रही थी वो, एक जो उन्होंने किया था जो अपने देश के लिए, वो बिल्कुल एक ज्वाला की तरह चमक रही थी। बढ़ जाता है मान वीर का रण में बलि होने से। एक वीर का जो मान है वो कैसे बढ़ जाता है, जब वो किसी रण में, किसी युद्ध स्थल में अपने प्राणों का न्यौछावर कर देता है तो हम उसकी वीरता का बखान करते हैं। जैसे हम अगर कहीं खड़े हैं और हमारे साथ जैसे मान लो कुछ बुरा हो रहा है, कोई हमको परेशान कर रहा है, कोई हमको कुछ बोल रहा है, हम क्या करते हैं, हम डर के थोड़ा सा पीछे हट जाते हैं। हमको डरना नहीं है, हमको उस टाइम पे उस चीज़ को फेस करना है कि इस चीज़ को डील कैसे करें। अगर आप उस टाइम पे वहाँ से बाहर निकल जाओगे तो अंदर तो बंद चलता रहेगा कि अरे यार मैंने उस टाइम पे कुछ किया नहीं, मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी, वरना मैं भी कुछ करता। हम नहीं करते, लेकिन आप वहाँ पर अगर अपने आप को हिम्मत दे के वहाँ दो चार शब्द बोल देते हो या अपने ऊपर जो भी आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है या जो भी आपके साथ किया जा रहा है उसको हटाने के लिए आप कुछ बोलोगे, और अगर बोल के सामने वाले को पता चल जाता है कि हाँ ये भी क्या है, ये भी छोड़ने वालों में से नहीं है, ये भी वीरता दिखा रहा है, तो वो वीर रस जो है वो तभी आता है जब आप जिस जगह पर वो चीज़ हो रही है उसके लिए बात करते हो, तो वो मान जाता है कि हाँ भाई ये वीर है। डर के भाग जाओगे तो वो क्या है, कायरता है। तो कहा जा रहा है कि जो वीर हैं उनका मान तब बढ़ जाता है जब वो कहाँ पर होते हैं, रणभूमि में होते हैं, और वहां पर लड़ते लड़ते जब बलि हो जाते हैं तब हम उन वीरों की गाथा को गाते हैं। तो ऐसे ही हमारी कौन थी, रानी लक्ष्मीबाई थी।
मूल्यवती होती सोने की भस्म यथा सोने से। और ये क्या है? ये बहुत ही मूल्यवान है। किससे? सोने की भस्म से ज़्यादा, सोने की भस्म जो है वो ज़्यादा मूल्यवान है किससे? सोने से। सोने मतलब कि गोल्ड जो होता है उसे कहते हैं। सोने की भस्म एक प्रकार की एक दवाई होती है जो बहुत ज़्यादा काम आती है। तो जब आप बीमार होगे तो किसकी क्या ज़रूरत पड़ेगी? आपको सोने से ज़्यादा, सोने से ज़्यादा क्या चाहिए होगा? दवाई चाहिए होगी। पैसा थोड़ी काम आएगा, दवाई काम आएगी। तो यहाँ पर वही कह रहे हैं कि मूल्यवती क्या होता है? सोने की भस्म जो है वो ज़्यादा मूल्यवान हो जाती है किससे? सोने से। तो इस तरह से कवित्री जो है उन्होंने अपनी ये सारी बातें कही हैं। अब हम यहाँ पर देखेंगे क्या इसका संदर्भ और प्रसंग। प्रस्तुत काव्यांश हिंदी की सुविख्यात कवित्री सुभद्राकुमारी चौहान द्वारा रचित त्रिधारा नामक ग्रंथ से हमारी पाठ्य पुस्तक के काव्य खंड में संकलित झांसी की रानी की समाधि पर शीर्षक कविता से अवतरित है। प्रसंग लिखेंगे, इस कविता में कवित्री रानी लक्ष्मीबाई ने बलिदान की गौरव गाथा प्रस्तुत की है। ये तो आप लिखेंगे ही लिखेंगे लाइन हर बार। इसके साथ आप ऐड और क्या कर सकते हो, इसमें आप ऐड कर सकते हो कि प्रस्तुत कविता में जो है रानी लक्ष्मीबाई के जो बलिदान है उसको एक क्या बताया है, ज्वाला सा बताया है, और रानी लक्ष्मीबाई को एक वीर बाला के समान युद्ध करते हुए अपने अपने देश के लिए अपने प्राणों का न्यौछावर तक उन्होंने कर दिया था। ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें प्रस्तुत की गई हैं। तो ये कुछ जो आपके पद में जो होंगे ना, आप उसी में से कुछ निकाल के दो तीन लाइनों से अपना प्रसंग बना लोगे। तो प्रसंग I think आपको बनाना आ गया है, संदर्भ भी आपको बनाना आ गया है कि हमको कैसे लेना है। सबसे पहले आपको किसी भी कवित्री जो जो भी कवित्री होगा, कवि होगा, उसको लिखना है। उसके बाद उन्होंने कहाँ से लिया है वो चीज़, वो अगर आपकी कविता के लास्ट में दिखता होगा वहाँ से आपको वो चीज़ पकड़नी है। उसके बाद लिखना है कि हमारी पाठ्य पुस्तक का कौन सा खंड है भाई, काव्य खंड है। काव्य खंड में संकलित कौन सी संकलित है, जो आपकी कविता का नाम है जो आपकी बुक में गिवन है वो लिखना है कि शीर्षक, ये शीर्षक वर्ड डालना, शीर्षक कविता से अवतरित है। तो संदर्भ अगर आपने बहुत अच्छे से लिख दिया ना तो आधी चीजें तो वहीं सॉल्व हो जाएगी कि अरे संदर्भ इसने बहुत तरीके से लिखा है, संदर्भ के ही मार्क्स मिलते हैं मोस्टली। उसके बाद प्रसंग के, क्योंकि आपका संदर्भ अगर समझ में आ जाता है कि हाँ इस बच्चे को सारी चीजें पता हैं कि क्या है, कहाँ से लिया गया, कैसे अवतरित है, कौन कवित्री है, ये वो, तो उससे एग्जामिनर को पता चलता है कि इसको इस चैप्टर के बारे में बहुत अच्छे से नॉलेज है। जिसको ये चीज पता है, आपका बच्चे कई लोग क्या करते हैं, भावार्थ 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 इन सब चीजों को सीखते हैं, लेकिन जो मेन चीज है ना वो चीज आपकी यहाँ से हाईलाइट होती है प्रसंग से। अगर प्रसंग आपने लिख दिया तो सामने वाले को समझ में आ जाएगा कि इसको बहुत अच्छी नॉलेज है, और बिल्कुल आपको खुद को ही नॉलेज हो जाएगी। अगर आप किसी चीज़ को इतने डीप में अगर चीज़ को समझ रहे हो कि भाई पाठ्य पुस्तक से लिया गया, यहाँ से लिया गया है, त्रिधा-, त्रिधारा से लिया गया है, ये हमारी कविता का शीर्षक है, यहाँ से अवतरित है, तो आपको खुद को ही पता चल जाएगा कि हाँ इसके अंदर ये चीज़ होगी। और भावार्थ तो आप लाइन टू लाइन करना सीख ही रहे हो, तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको इग्नोर नहीं करना है। प्रसंग तो देखो जो आपको पद मिलेगा आप उसमें से बना लोगे, कोई ऐसा टफ नहीं लगेगा आपको, आराम से बना लोगे। लेकिन संदर्भ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको अच्छे से करना आप। व्याख्या देखते हैं इनकी। अंग्रेजों के साथ युद्ध करते हुए अपनी अंतिम सांस तक वे आघात पर आघात सहती रहीं और वीरांगना की तरह लड़ती रहीं। अंत में लक्ष्मीबाई ने स्वतंत्रता के यज्ञ में उसी प्रकार अपनी बलि दे दी जिस प्रकार यज्ञ में पवित्र आहुतियां दी जाती हैं। उनके बलिदान से उनकी यश ज्वाला और अधिक प्रकाशित हो गई। कवित्री कहती हैं कि युद्ध क्षेत्र में अपना बलिदान करने पर वीर पुरुष का सम्मान उसी त, उसी प्रकार बढ़ जाता है जैसे स्वर्ण की तुलना में किसका स्वर्ण भस्म का मूल्य जो है वो अधिक होता है। क्लियर? और इसके बाद इसका काव्य सौंदर्य देखते हैं। तो काव्य सौंदर्य है इस कविता में ओज की कवित्री चौहान ने लक्ष्मीबाई की वीरता और बलिदान की गाथा का ओजपूर्ण वर्णन किया है। ठीक है, ये लाइन तो आपको लिखनी ही लिखनी है इस टाइप से, मतलब ऐसा नहीं कह रही हूँ कि यही लाइन लिखनी है, आपको इस तरीके से अपना भाव पक्ष लिखना है। भाव पक्ष आप कम से कम दो पॉइंट्स लिखो, इसी के ही आप दो पॉइंट्स बना सकते हो। जैसे पहला पॉइंट आपने यहाँ बना दिया, दूसरा पॉइंट आप यहाँ बना के लिख सकते हो। तो भाव पक्ष लिखना है, उसके बाद आपका जो कला पक्ष है उसको आप लिखेंगे। तो भाव पक्ष में क्या क्या है, कवि ने इसके माध्यम से तत्कालीन समाज में स्वतंत्रता के लिए जागृति उत्पन्न करने का प्रयास किया है। कवि नहीं आएगा इधर, कवित्री लिखना, ठीक है, ओके। चलिए आगे, भाषा जो है वो कैसी होनी चाहिए, सरल और खड़ी बोली है ही। रस जो है वो वीर है, गुण प्रसाद और ओज है, अलंकार उपमा रूपक एंड दृष्टांत में अनुप्रास है। दृष्टांत को आप हटा देना ना, दृष्टांत मत लेना। चलिए, तो ये था हमारा आज का जो है चैप्टर नंबर नाइन का कुछ हमने पद सीखे थे झांसी की रानी के बारे में, उनकी समाधि के बारे में। अभी ये चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ है, नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही छोटी सी, आज ही हो जाता लेकिन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो इसलिए नेक्स्ट क्लास में हम इसको कंटिन्यू करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much, bye bye and take care.